इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ अपने मुबाइल फोन में इंस्टागराम आईडी कैसे बनाएं अगर आप भी अपने मुबाइल फोन के अंदर इंस्टागराम का आईडी बनाना चाहते हैं तो अपने mobile phone के अंदर Instagram का ID बनाने के लिए सबसे पहले आपको play store से Instagram application को download कर लेना है अब यहाँ पे Instagram application को जैसे आप download कर लेते हैं आपको यहाँ पे Instagram को open कर लेना है अब यहाँ पे Instagram open करने के बाद कुछ इस परकार का interface आपको देखने को मिल जाएगा नीचे के साइड में आपको option देखने को मिलेगा create new account simply आपको इस पर क्लिक करना है अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं आप से पूछा जाएगा आप अपना Instagram का ID mobile number से बनाना चाहते हैं या फिर email ID से आप यहाँ पे mobile number से बनाईएगा तो आपके number पे OTP आएगा अगर आप यहाँ पे email ID से बनाना चाहते हैं तो email ID पे OTP आएगा तो email ID से बनाने के लिए simply हम यहाँ पे नीचे के साइड में क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपना email ID डाल देंगे अब email ID या mobile number डालने के बद आपको next वाले बटन पर क्लिक करना है जैसा आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं उसके बाद कुछ इस परकार के इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा और आपके email ID पे या फिर mobile number पे OTP आएगा तो यहाँ पे simply हम अपना email ID खोल लेते हैं और यहाँ पे जो OTP आएगा simply हम डाल देंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं OTP आगिया 035298 ठीक है तो यहाँ पे simply हम डाल देते हैं 035298 तो यहाँ पे मैंने डाल दिया OTP डालने गबर आपको next वाले बटन पर क्लिक करना है अब यहाँ पे next वाले बटन पर जैसे आप क्लिक कर देते हैं अब यहाँ पे एक नया password बनाने के लिए बोला जाएगा तो आप अपना Instagram ID का जो password बनाना चाहते हैं आप यहाँ पे डाल दिजिए चलिए हम एक नया password बना लेते हैं अब यहाँ पे password बनाने के बदल आपको next वाले बटन पर क्लिक करना है जैसे आप यहाँ पे next वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं यहाँ पे कुछ इस परकाल का interface आ जाएगा आपको यहाँ पे save पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपका date of birth डालने के लिए बोला जाएगा तो यहाँ पे date of birth आप अपना डाल देजिएगा तो यहाँ पे simply हम अपना date of birth डाल देते हैं आपको भी सही सही अपना date of birth यहाँ पर डाल देना है अब डेटोबर्ट जैसे आप यहाँ पर डाल दते हैं उसके बाद आपको सेट पर क्लिक करना है और यहाँ पर नेक्स का जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है अब यहाँ पे next वाले बटन पर क्लिक करने के बाद एक user name बनाने के लिए बोला जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते है user name हमारा ले लिया automatic अगर आपका नहीं लेता है तो यहाँ पे आपको अपने हिसाब से user name डाल देना है user name में number का भी इस्तेमाल किजेगा क्योंकि आपका user name पहले से कोई बनाया होगा तो आपको नहीं मिलेगा थोरा अलग थोरा unique आपको यहाँ पे रखना होता है उसके बाद आपको यहाँ पे next का जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे नीचे के साइड में आई अगरी का जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आजाएगा अब यहाँ पे आपको बोला जाएगा आप अपना profile picture लगा लगा लीजे तो profile picture लगाने के लिए आपको 8 picture पर क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद choose from gallery पर क्लिक कर दीजे यहाँ पर क्लिक करने के बाद permission आपको allow करना है और यहाँ पे आपका gallery का photo खुल जाएगा आप अपना gallery से कोई भी photo अपने DP में लगा सकते हैं तो मेरे phone में यहाँ पे कुछ photo पड़ा हुआ है इन में से हम कोई photo लगा लेते हैं अपने DP में example लिए यही वाला photo लगा लेते हैं ठीक है यहाँ पे photo लगाने के बाद आपको नीचे के side में जो done का button देखने को मिल रहा है इस पर आपको click करना है उसके बाद फिर से आपके सामने कुछ इस परकार का interface आ जाएगा अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ID खुल गया यहाँ पे आपको नीचे के side में continue उपर click करना है उसके बाद permission आपको allow कर देना है और यहाँ पे आपको skip वाले button पर click करना है फिर से आपको यहाँ पे skip वाले button पर click करना है अब यहाँ पे आपको नीचे के side में जो skip का एरो वाले बटन पर किलिक करना है उसके बाद यहां पर आपका इस्टागरम का आईडी खुल जाएगा कुछ इस परगार से आप भी इस्टागरम आईडी बना सकते हैं वीडियो आपको कैसे लागा आपको जोड़ से बताईएगा वीडियो को लाइक करना साथ इसा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले